मोनु साइबर एक बार आप लोगों की दिमांड को लेके आज हम देखेंगे पूरा इंजन को किस तेगे से फिट किया जाता है और इंजन फिट करते समय क्या क्या चीजों को ध्यान में रखा जाता है तो यह एक एपियल इंजन है इंजन कोई भी हो कुछ चीजे होती है वो ह चीज बहुत अच्छी जान सीखने के लिए कि एक पूरे इंजन को फिट करने के लिए क्या-क्या चीजे अनिवारी होती है फिटिंग के दोरान पर या क्या-क्या काम करना जरूरी होता है इस गारी के अंदर जो प्रॉब्लम थी एक ख्राब थी और क्रेंग के सामने आप यह इस एक ठोके देगे तो एक साउंड आती है या फिट साइट प्लेब बहुत चादा हो जाती है उसके चक्कर में क्रेंग खराब हो और साथ में इसके जो है पुछ बाल पुछ बाल खराब हो रहें तो हम यह देखेंगे कि इसको कैसे फिट करना रहता है और यह जो पु इस जगास है और वो सबसे पहले हमें निकालने के लिए एक बार इस गाड़ी के अंदर इसकी पिने निकालनी पड़ी झार निकालने में खान दोड़ी है fast प्पर्णाओर इसकी पुल्य में बार इसकी प्ार इसकी में टृं के और रार इसकी प्रम में पॉड़ी के अंद प byजब इसकी अंदर इसकी चंदरर इसकी मेशचेश के प्स conventionस तो यहां पर आप देख सकते हैं यह पुराना वाला वाल और इसके कंडिशन देखें यह नया वाल हमेशा वाल इस जगह से कर जाता है वह कटता है टैमिंग गेर की वज़े से तो कभी भी आपको चेक करना है तो यहां पर आप उंगले जागा के देख लिए आपको गड़ा का महसूस होएगा बस बाकी इसके बाद फिट कर देना है इसको आप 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 को कि दutan करते हैous कि हैंजर है कbuilder के कृण और इस बास हमें डाले को मुली और इसके बाद में डालने हैं इस क्रेंग के पैरिंग इस तरिक में बेरिंग होते हैं, और जो हमारा टामिंग गेर साइड में रहता है, वो एक छोटा बेरिंग पड़ता है, और जो हमारा कलर साइड में होता है, उस टाइब में बड़े बेरिंग पड़ता है, वो बेरिंग को फिट करेंगे लिए कुछ नहीं, वा साफ सपाई र का यह बैरिंग हो चुका है हमारा फिट इसके अंदर हूं है तक विस्ए तरह इधर साइट पर यहां पर एक चीच का धान देना होता है देकि बीच में एक कोलर है उस कोलर के अंदर हमारा थे इश टाइब का इस प्रेश ने हे तबस्यार पिपेल के वरह को म erfad बाने निद्ग करता है प्रलंटिक करेंदा इसको में ओरशसुन है नोह परिट राके जैने को कि अबरा चरण में आ यह कि अंदरा ज़ख करें तो झाल झाल जब आप इतना फिट कर देंगे, बात टाइम आता है क्रेंग को फिट करने का, तो आपको एक चीज का ध्यान लगना है, ये तो हुई अमारी बैरिंग की कौन, और इसको फिट कर देंगे, इधर, इसके बाद लगती है एक छोटी कौन, और ये है बड़ी कौन, इस चीज का बहुत प्यार से ध्यान रखेंगे, बिल्कुल अपने दिमाद के अंदर बिठा लिजए, जो बड़ी कौन होती है, ये कलर साइट से लगती है, बहार से और ये इंजन के अंदर से लगती है, यहां पर, तो अगर आप ये डालना भोल जाएंगे, तो करेंग तोड़ा सा ड अजन के पय समयाना जाएंगे, फिल्ट कर दे के अशब मप内 टो बैरिंगे, तो नह , को बना चाबर बैरिंग को को भाएंगे, इसके अंदर बिठान comment तो को अपर ये सींद खराएं, इसके अंदर बिठा सकते है या फिर इसके पार बैरिंग को ये जिगते है मेरत तो बैर पहले आप सेलेंट लगाने हैं इसको पर इसके बाद इंजन के अंदर और कुछ नहीं होता है तो यहाँ पर इंजन के दोनों केस जो है आपस में बैठ चुके हैं और देखें एक हलका सा गयप आपको नजर आया बार्की और सबसे पहले आपको इजी पिठाने के बाद नटबोल टाइड नहीं करने है आपको चेक करना हैं कि इसका क्रैंग बिलकुल फिली घूम रह आ है या नहीं घूम रहे इस तरीके से क्रैंग बिलकुल फिली घूमने के तभी आपकी गाड़ी की स्टार्टिंग बढ़िया होगी, गाड़ी गरन नहीं पड़ेगी, यह चीज का ध्यान हम इसा रखें, अगर जरा सभी फेस टेड़े रहते हैं, तो क्रेंग खराब हो जाएगी जल्दी और जो बेरिंग है बेरिंग जल्दी आवाज कर जाएगी, इस चीज का ध्यान देदेगे, और इसके बाद इसके न्डवोर्ड टाईट कर देदेमें, अब बढ़िया, आपको पते हैं, जो अदैट जहां का खोला है वैसे फिट कर देदेगे, जब आप इसके सारे ताइट कर देंगे इसके बाद आपको मैंने एक कॉलर के बारे में बताया थे ना यह कॉलर नबती है हमारी इस साइट में पोलर हमारी बैदी झाल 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 प्लाल के इस वीडियो में इतना ही क्योंकि वीडियो का प्लाल के इस काफी लंबा बन जाएगा और डिटेल में समझ में नहीं आएगा इस लिए इस पार्ट को इतना ही रखते इसके बाद अगला पार्ट आपको देखने मिलेगा जिसके अंदर आप ठेकरने वाले टाइमिंगे कलच और गेर बॉक्स ये तीन चीज़े अगले पार्ट में और ग